नमस्कार, मैं बीना और आप देख रहे हैं the full volume. The full volume के Sunday Vibes में आज हम पहुंचे हैं पटना के NIT institute में, जहां पर हमने इंजीनियर स्टूडेंट्स के आर्ट एग्जीबिशन को एक्सप्लोर करने का सोचा है। और आज हम इस एपिसोड में आपको दिखाएंगे कि किस तरह इंजीनियर्स जो है आर्ट को एक नया रूप दे रहे हैं। तो चलिए इस आर्ट एग्जीबिशन को पूरा घूमते हैं और इसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे यहाँ जो ऑर्गेनाइज़र और जो यहाँ के कोऑर्डिनेटर हैं उनसे। अभी हमारे साथ काजल और विकास है, तो आइए इनसे जानते हैं इस एग्जीबिशन की खास जो कुछ बातें हैं। जी विकास।
मैम बेसिकली यहाँ पे जो आपको आर्ट एग्जीबिशंस में आर्ट्स दिख रहे हैं पीसेस, इसमें हमने चार कैटेगरीज में बांटा है। पहला पोर्ट्रेट, विजुअल आर्ट और स्टिल लाइफ और फोटोग्राफी। और आप देख ही रहे हैं कि कैसा लग रहा है NIT के बच्चे जो कि इंजीनियर्स हैं और वो किस तरीके से पेंटिंग्स बना के और डिस्प्ले किए हुए हैं, मतलब काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आप खुद ही देखिए कि इंजीनियर्स अगर वो आर्टिस्ट होते तो कितना अच्छा कैनवस पे अपना जो भी उनका चल रहा है माइंड में वो कैसे उन्होंने रिप्रेजेंट किया है। और काफ़ी सारा मॉडल्स भी आपको दिख जाएगा यहाँ पे, जैसे कि एफिल टावर और हमारे जो यहाँ का NIT Patna का प्रपोज्ड बिल्डिंग है वो भी आपको दिख जाएगा। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो यहाँ के बच्चे जो अपना टैलेंट दिखा रहे हैं आर्ट में, वो काफ़ी तारीफ़ काबिल है। और
काजल, हमें ये बताइए कि इंजीनियर्स हो या फिर डॉक्टर्स, उनके लिए टाइम मैनेजमेंट जो है वो बहुत ही अहम रहता है और उस टाइम से निकलकर फिर अलग कुछ करना वो उनके लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। लेकिन इस तरह के एग्जीबिशंस जो लगाए गए हैं यहाँ पर, उससे बच्चों को क्या कुछ बेनिफिट मिलने वाला है?
जो लोग क्रिएटिव होते हैं उनके लिए आर्ट बहुत मायने रखता है। तो वो चाहे डॉक्टर्स हो या इंजीनियर्स हो, अपने माइंड के इंजॉयमेंट के लिए वो आर्ट करते हैं। तो जैसे यहाँ पे स्केचिंग, पेंटिंग जो भी लगाए हैं ये सारे इंजीनियर्स के हमारे कॉलेज के हैं। और जो मॉडल्स बने हैं वो यहाँ पे आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट है तो वो लोग मॉडल्स बनाते हैं, तो उनको हम लोगों ने डिस्प्ले किया है। तो जो स्केचिंग हुआ, पेंटिंग हुआ, वो लोग अपने माइंड के इंटरटेनमेंट के लिए बनाते हैं। तो इसलिए हम लोगों ने उनके क्रिएटिविटी को यहाँ रिप्रेजेंट किया है और आर्ट एग्जीबिशन में दिखाया है। उनके माइंड को लगे कि हाँ हम भी क्रिएटिव हैं, हम भी कुछ दिखा सकते हैं इनको।
जैसे होता है ना मैम, इसमें बेसिकली क्या है ना कि इंजीनियर्स हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि मैथमेटिक्स, फिजिक्स ये सब में दिमाग रहता है, लेकिन ना उनका जो दूसरा फेज़ होता है जिसमें वो आर्टिस्टिक होते हैं बस वो दिखा नहीं पाते हैं। तो हमने बेसिकली उनको एक मौका दिया है कि वो उनका जो आर्टिस्टिक वे है, living of way of living है आर्टिस्टिक, वो लोग अपना यहाँ पे रिप्रेजेंट करके अपने आप को एक्सप्लोर करें। तो ये बेसिकली एक प्लेटफॉर्म है ऐसा जहाँ पे इंजीनियर्स आके आर्टिस्ट बन रहे हैं।
अभी हम लोग जहाँ पर खड़े हुए यहाँ आप दो मॉडल देख सकते हैं, एक है बुर्ज ऑफ अलर और एक है गोलघर। तो ये दोनों जो है ये पटना का एक इतिहास दर्शाता है। तो काजल से हम जानेंगे इसके बारे में।
ये जो है गोल घर, वो पटना का एक इमेज ऑफ the city है, जो कि अंग्रेज़ों ने बनवाया था ग्रेन को कलेक्ट करने के लिए, जो 1786 में बना था। तो हम लोगों को एक प्रोजेक्ट मिला, जैसे आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट में मॉडल्स बनवाते हैं, तो हम लोगों को एक प्रोजेक्ट मिला, उसके बेसिस पे 4 लोगों का ग्रुप बना और वो लोग मिलके ये मटेरियल्स जैसे थर्मोकोल, POP को मिला के उसके बाद वो लोग ये बनाए हैं, ठीक है। और ये बुर्ज अल अरब है जो कि सनबोर्ड से बनाया है और आइवरी से, जो कि दुबई में है। तो इसी तरह ये दोनों आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट से है मॉडल्स।
आर्ट के अलग अलग फॉर्म को यहाँ पे दर्शाया गया है और अभी जहाँ पर हम खड़े हैं इसके बारे में हम ब्रीफिंग में जानेंगे विकास से।
मैम यहाँ पे जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज में क्या है कि अब जो दूसरा फेस है ना स्टूडेंट्स का कि आर्टिस्टिक वे वाला, तो हमारे यहाँ टेक्नोफेस्ट में डिफरेंट टाइप ऑफ इवेंट्स चल रहे हैं। तो एक इवेंट है कलाकृति, जिसके थ्रू ये मोल्डिंग क्ले मटेरियल यूज़ करके कॉमिक कैरेक्टर बनाना था, तो जिसमें बहुत सारे बच्चों ने पार्टिसिपेट किया, वो भी इंटरेस्ट दिखाया कि हम भी इंटरेस्टेड हैं। और आप देख ही सकते हैं कि कितने डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टर्स हैं, जिसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइसिंग था। और ये वाला जो दिख रहा है सुपर हीरो वाला, सुपरमैन और बैटमैन और बार्बी गर्ल, ये था फर्स्ट पोजीशन। और सेकंड पे था हमारा वो जोकर, और थर्ड पे मिनियन वाला था। तो बेसिकली था कि लड़कों के अंदर इंटरेस्ट आना कि वो ये सारी चीज़ें बना सकते हैं, वो सब कॉन्फिडेंस आ रहा है, मतलब कि लड़के मोर देन इंटरेस्टेड हैं इन सब चीज़ों में, फिजिक्स मैथ छोड़ के।
इंजीनियर के बच्चे ना सिर्फ इंजीनियरिंग के काम कर रहे हैं, लेकिन फ्यूचर में आने वाले दिनों में हमारा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे डेवलप हो सकता है उसकी भी व्याख्या यहाँ पर की गई है। आप इस मॉडल को देख सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए हम विकास से बात करेंगे। जी विकास,
मैम, ये बेसिकली हाइपोथेटिकल मॉडल है, अभी प्रैक्टिकल नहीं है, प्रपोज नहीं है। अगर हम इसको देखें तो एस्थेटिकली अच्छा लग रहा है, लोगों को पसंद आ रहा है कि क्या है, कैसा है, ऐसा बन सकता है बिल्डिंग या नहीं बन सकता। लेकिन अगर इसको देखा जाए तो बेसिकली ऐसा स्ट्रक्चर आ रहा है कि इसके बीच में जो एयर सर्कुलेशन होता है, तो हम लोग बेसिकली क्या करते हैं ना कि विंडो के थ्रू सर्कुलेशन हो रहा है, लेकिन आप यहाँ पे देखें तो whole inside the whole building air circulation अंदर से भी हो रहा है। तो हम इसको कह सकते हैं कि फ्यूचर में ऐसा बिल्डिंग बन सकता है और ऐसा कर सकते हैं।
यहाँ पे लगे हम जो डिफरेंट मॉडल और जो स्केचिंग है उसके बारे में काजल से जानते चलेंगे एंडिंग तक। जी काजल।
मैम, ये जो बनाया है, ये जो स्केचिंग है, ये हैरी पॉटर का कैरेक्टर है जो यहाँ के बीटेक के स्टूडेंट ने बनाया है। उसके बाद ये ट्रस का स्ट्रक्चर है जो सिविल इंजीनियरिंग के डिपार्टमेंट का एक है लड़का, वो बनाया है। ये मेरा मॉडल सी ग्राम बिल्डिंग है जो कि ग्लास और सन बोर्ड को यूज़ करके बनाया गया है। उसके बाद ये मेरा हो गया, ये एक कंपटीशन का पार्ट था जो कि हमारे कॉलेज में करवाया गया था, उसमें बच्चों ने मिलके बनाया है डिफरेंट कलर का यूज़ करके, और वो सन बोर्ड का यूज़ करके इन्होंने ट्रस वगैरह स्ट्रक्चर का यूज़ करके ये लोग एक ब्रिज बनाए हैं। उसके बाद ये मेरा एक अब्रॉड का ऑफिस बिल्डिंग है जो कि उन लोगों ने ग्लास और वायर का यूज़ करके बनाया है। उसके बाद ये सारे पेंटिंग्स हैं, ये पेंटिंग्स हैं, स्केचिंग है जो यहाँ के कॉलेज के स्टूडेंट्स द्वारा बनाया गया है। उसके बाद ये मेरा हो गया आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट के स्टूडेंट ने बनाया है इसको। ये एक्चुअली ये रेसिडेंस है एक 2 BHK का, तो इसमें उन लोगों ने सनबोर्ड का, उसके बाद ये मेरा जो पेपर है उसका यूज़ करके इन्होंने बनाया है इसको, ठीक है। उसके बाद ये मेरा हो गया चारकोल पेंसिल का यूज़ करके उन लोगों ने बनाया है इसको। और ये भी एक कैरेक्टर है जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट द्वारा बनाया गया है, यहाँ के मैकेनिकल डिपार्टमेंट का स्टूडेंट है, उन्होंने बनाया है इसको। उसके बाद ये मेरा पार्थेनन है, पार्थेनन का कॉलम्स है ये सारा, जो कि आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट के बच्चों द्वारा बनाया गया है ये मॉडल्स, ठीक है। ये हैरी पॉटर का कैरेक्टर जो वही फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट द्वारा बनाया गया है, चारकोल्स का यूज़ करके ब्लैक पेपर पे बनाया है उन लोगों ने।
तो अभी हमने जाना और देखा कि किस तरह एनआईटी के स्टूडेंट जो हैं वो आर्ट के फील्ड में भी एक नए हॉबीज़ को डेवलप कर रहे हैं और हमने पूरा जो है एग्जीबिशन को एक्सप्लोर किया और देखा कि अलग-अलग तरह के आने वाले टाइम में जो है किस तरह इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट हो सकता है, इसके बारे में भी इस एग्जीबिशन में बहुत ही विस्तार से बताया गया है।